अब हमने देखा आ, हमारे पास धरातली और भूमिगत जल की मात्रा उपलब्ध थी। इसके बाद हम बात करते हैं लैगून और पश्च जल पर, जिसे हम बैक वाटर भी कहते हैं। हम अपने भारत के केरल चले जाएं, ओडिशा और पश्चिम बंगाल में, तो यहाँ पर हमें लैगून और पश्च जल मिलता है। पहले हम ये समझ लेते हैं लैगून क्या है। आपने आ, हमारे भारत में ओडिशा में चिल्का झील का नाम सुना ही होगा बहुत अच्छी तरह से। ये एक लैगून झील है। किस प्रकार की झील है? लैगून झील। लैगून झील क्या होता है? आ, हम अपने तटीय क्षेत्र में देख रहे हैं, है ना। हमारा जो दक्षिणी भारत का पूरा हिस्सा है वो समुद्र तटीय भाग है। और यहाँ क्या होता है, तटीय क्षेत्र में भी आपने अपनी पिछली कक्षा में अपरदन के साधन जो है वो देखे होंगे कि नदियों के द्वारा अपरदन होता है, हवा के द्वारा अपरदन होता है और आ, समुद्री जल के माध्यम से भी अपरदन का कार्य जो है वो किया जाता है। तो हम इन तटीय क्षेत्र में देखते हैं क्या होता है कि जब समुद्र की लहरें आती हैं और इस तटीय हिस्से से टकराती हैं तो क्या होगा, लहरें आ रही हैं और वापस जा रही हैं, लहरें आ रही हैं और वापस जा रही हैं। तो इस दौरान क्या होता है कि ये कटाव तो कर ही रही हैं और कटाव करके जो आ, जो भी रेत या अवसाद की मात्रा ये वापस इसके साथ जाती है वो पूरी मात्रा में वापस नहीं जाती और इन क्षेत्रों में कुछ जमाव जो है वो होते जाते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक छोटा एरिया हम ले लेते हैं और एग्जाम्पल के लिए, और देख रहे हैं कि यहाँ समुद्री लहर आ रही है और टकरा कर फिर वापस जा रही है। और वापस जाने के दौरान इसके लहर जब वापस जा रही है तो इसमें कुछ जो रेत या मिट्टियाँ हैं वो यहाँ पर जमाव जो है वो होता जा रहा है। तो एक तो इस तटीय हिस्से को इसने थोड़ा काट लिया और हम अपने भारत में भी देखते हैं कि हमारे भारत का जो पूरा पूर्वी और पश्चिमी तटीय हिस्सा है वो कटा फटा है और इसी इसी के अंदर जो है वही समुद्री लहरें या समुद्री जल जो है वो अंदर की तरफ आती हैं। तो कटाव हो रहा है और साथ ही साथ उसमें आ, उसके किनारों की ओर उसके पार्श्वों की तरफ जो है वो जमाव भी होता जा रहा है। अब एक स्थिति ऐसी आती है कि ये पूरी तरह से तीन ओर से आ, ये जो हिस्सा है या वो तटीय भाग जो है वो बंद हो जाता है। अब जो समुद्री जल अंदर की तरफ प्रवेश कर गया था वो तो अंदर ही है क्योंकि वो पूरी तरह से बाहर नहीं जा पाता। और एक समय आने के बाद हम देखते हैं कि ये पूरा जो है वो अवसादों के द्वारा, निक्षेपण के द्वारा कवर हो जाता है।
और एक झील का रूप ले लेता है। तो इस, ये जो झील का रूप लिया वो क्या हुआ, इसमें जो जल था वो समुद्र, समुद्र का ही जल था। समुद्र की लहरें जो आई और अंदर की तरफ प्रवेश कर रही थी, वही जल उसमें स्टोर है। तो ये एक लैगून झील बन गया। और लैगून झील का जो पानी है, चूँकि ये समुद्र का होता है इसलिए खारा होता है। ऐसे ही हम जब केरल के तटीय क्षेत्र में चले जाएं तो यहाँ पर हमको बहुत अधिक मात्रा में बैक वाटर या पश्च जल की जो मात्रा है वो देखने को मिलती है। यहाँ पर भी ये कब बनता है या बैक वाटर हम किसे कहते हैं, इसे भी थोड़ा समझ लेते हैं। जब किसी भी तटीय क्षेत्र में लहरें आ रही हैं, वापस जा रही हैं, टकरा रही हैं, वापस जा रही हैं, तो जब वो तटीय क्षेत्र थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है, मतलब ढाल उसका अपोजिट साइड में है, इसको एक एग्जाम्पल से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर तो इस पिक्चर के माध्यम से आपको बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट हो रहा होगा कि यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ भाग है, तो लहरें आ रही हैं या हम कहें कि समुद्री जल टकरा रही है इससे, और टकरा कर वापस तो जा रही है लेकिन कुछ मात्रा जो है वो यहीं पर रह गई, क्योंकि ये भूमि जो है वो थोड़ी सी ऊपर है। आप कहीं पर भी देखेंगे जैसे फोर्स से पानी आ रहा है, फोर्स से ये पानी आया, लहरें बहुत अधिक फोर्स से आई, तो ये बल जल जो है वो थोड़ा सा, थोड़ी मात्रा इसकी इधर चली गई और बाकी जो है वो वापस उन लहरों के साथ चला गया। तो ये जो जल यहाँ पर स्टोर होता जाता है, जब भी लहरें अपने पूरे फोर्स के साथ आती हैं तो ये इस ऊपरी क्षेत्र को पार करके उस तटीय क्षेत्र के अंदर चली जाती हैं, तो इसे ही हम बैक वाटर कहते हैं, जो आपको इस पिक्चर से बहुत अच्छी तरह क्लियर हो रहा होगा। अब ये जो बैक वाटर है या हम लैगून झील के जल की बात करें तो ये दोनों ही क्या है, चूँकि इसमें महासागरीय जल होता है तो ये खारा होता है, इसलिए हम इसे मछली उत्पादन के लिए, मछली पालन के लिए हम कह सकते हैं, या चावल की कुछ किस्में होती हैं जो इस खारे जल में उत्पन्न की जा सकती हैं। और साथ ही साथ हम नारियल की जो फसल लेते हैं उसमें भी सिंचाई के लिए इस लैगून या पश्च जल का जो जल होता है उसे उपयोग में लाते हैं। तो ये हो गई बात लैगून और पश्च जल की। अब हम देखते हैं जल संसाधन, तो हमने बात की थी कि ये हमारे लिए कितना उपयोगी है। अब हम इसकी गुणवत्ता जो है उसे हम कैसे कायम रखें, कैसे बराबर उसकी गुणवत्ता और अच्छी बनाएं, इसके विषय में बात करते हैं। और जो आने वाले, आने वाला समय है या जिस प्रकार से हम जल का उपयोग कर रहे हैं तो जल की क्या समस्या उत्पन्न हो रही है और इसके संरक्षण के लिए हम किस प्रकार का प्रबंधन कर सकते हैं, इस विषय पर बात करते हैं। तो जब हम जल संसाधन की गुणवत्ता के विषय में बात करेंगे तो हम देखते हैं कि जहाँ से नदियों की उत्पत्ति होती है, जहाँ से नदियाँ निकल रही हैं, तो वो पर्वतीय क्षेत्र से जब ये नदियाँ निकलती हैं तो वहाँ पर इसकी गुणवत्ता बहुत अच्छी होती है, मतलब यहाँ पर हमें एकदम साफ और स्वच्छ जल जो है वो मिलता है। लेकिन जैसे जैसे ये आ, अपनी यात्रा के दौरान आगे बढ़ती जाती हैं, या हम ये कहें कि मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करेगी और उसके बाद फिर और आगे बढ़ती हुई आ, समुद्र में जब ये मिलती है, उस पूरी यात्रा के दौरान इसके उद्गम क्षेत्र से लेकर जहाँ पर ये समुद्र से मिल रही है, इसकी गुणवत्ता में बहुत अधिक परिवर्तन जो है वो हमें देखने को मिलता है। जहाँ ये उद्गम स्थान पे बहुत साफ सुथरी होती है, एकदम स्वच्छ जल जो है हमें प्राप्त होगा। जैसे जैसे ये आगे बढ़ती जाती है तो इतना ज़्यादा नगरीकरण या औद्योगिकरण हो चुका है कि हम सारा जो प्रदूषण है, जो हमारे अपशिष्ट पदार्थ हैं, उसे हम सीधे नदियों में ही प्रवाहित करते जाते हैं। तो अलग-अलग नगरों का जल, प्रदूषित जल है ना, या हम बात करें औद्योग उद्योगों से निकलने वाला जो अपशिष्ट पदार्थ है, कचरा है, ये सभी हम नदियों में प्रवाहित करते जाते हैं। और हम ये देखते हैं कि जब ये समुद्र में मिलने वाली होती है, उस पूरे वहाँ पहुँचते तक ये नदियाँ जो हैं वो बहुत अधिक प्रदूषित हो जाती हैं, इसमें बहुत अधिक प्रदूषण जो है वो होता है। अब हम देखते हैं कि जल जो है वो प्रदूषित कैसे हो रहा है। जो अनावश्यक पदार्थ, अनावश्यक पदार्थ हमने कहा कि नगरीकरण से उसमें या नगरों का जो कचरा है, अपशिष्ट पदार्थ है वो मिल रहा है, या औद्योगिकरण से उद्योगों के जो रासायनिक पदार्थ हैं, कई जिस स्थान से वो होकर प्रवाहित हो रही है उसमें कई सूक्ष्म जीव या उद्योगों से ही निकलने वाला कचरा, ये सब जो है वो जल में जब मिलता है तो वो जल जो है प्रदूषित हो जाता है। अब इन सभी के कारण जल के प्रदूषित होने से हम देखते हैं कि जो जल में समस्या या संभावित जो जल समस्या उत्पन्न हो सकती है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो हम ये भी देख रहे हैं कि हमारे देश की जो जनसंख्या है वो लगातार बढ़ रही है, जनसंख्या बढ़ रही है, लेकिन जो जल की उपलब्धता है वो तो उतनी ही है, लेकिन जनसंख्या के बढ़ने से जल की जो डिमांड है, उसकी मांग है वो लगातार बढ़ रही है। और चूँकि हम विकास की ओर भी लगातार बढ़ रहे हैं, तो इन सभी से इस विकास में जो हम कार्य कर रहे हैं, मतलब हम लगातार बात करें कि नगरीकरण या औद्योगिकरण, तो इससे निकलने वाले रासायनिक पदार्थ या हम कचरे की बात करें या अपशिष्ट पदार्थों की हम बात करें, तो ये सभी जो है ये जल में मिलाए जा रहे हैं। तो जल की उपलब्धता हमें उतनी ही मात्रा में है, लेकिन लगातार जनसंख्या के बढ़ने से इसकी मांग जो है वो बढ़ती जा रही है, लेकिन इसकी गुणवत्ता में लगातार कमी आ रही है। तो ये जो जल के लिए हम संरक्षण की बात करें, उससे उसके बचा कर रखने की जब हम बात करें कर रहे हैं, तो ये महत्वपूर्ण जो है भावी समस्या हम कह सकते हैं। और भावी क्या, वर्तमान में भी ये एक प्रमुख समस्या हमारे सामने उभर कर आ रही है जल के प्रदूषण की। और हमने थोड़ी देर पहले बात भी की थी कि ये जो इतनी रासायनिक पदार्थ या जो विषैले पदार्थ इतनी अधिक मात्रा में जल में छोड़े जा रहे हैं, जिसके कारण फ्लोराइड की, नाइट्रेट्स की या आर्सेनिक पदार्थ की जो मात्रा है वो चाहे हम सतही जल में भी देखें और हमारे भूमिगत जल में तो इसकी मात्रा बहुत अधिक बढ़ रही है, जो एक गंभीर समस्या हमारे सामने उत्पन्न कर रही है। अब आवश्यकता इस बात की है कि हम अपने जल का सतत पोषणीय विकास करते हुए इसे संरक्षित रखें, या हम ये कहें कि इसके सतत पोषणीय विकास के लिए हम इसके संरक्षण और प्रबंधन की जो आवश्यकता है वो हमारे सामने आज वर्तमान में है कि हम इसे संरक्षित करके रखें। अब इसके लिए हम कौन-कौन से उपाय कर सकते हैं? तो पहला तो है कि हम जल को प्रदूषण से बचाएं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हमें वर्तमान में इसे प्रदूषण से बचाने की आवश्यकता है, तभी हम इसे आने वाले समय के लिए, हमने अभी देखा था कि जो 97% हिस्सा जो है वो हमारे किसी उपयोग का नहीं है, जबकि पूरा जलीय गोलार्ध या हम, हम बात करें कि पूरा 71% हिस्सा जो है वो जलीय हिस्सा है, हमारे पास जल की उपलब्धता है, और उसके बाद भी जब हमें ये कमी हो रही है तो वो इसलिए कि ये हमारे उपयोग के लायक नहीं है। तो आगे आने वाले समय में ये समस्या जो है वो और अधिक गंभीर ना हो, इसके लिए आवश्यकता इस बात की है कि हम विभिन्न प्रकार के जो प्रदूषण हैं उनसे अपने जल को बचाएं। साथ ही साथ जल का जो है वो पुनः चक्रण है ना, या पुनः उपयोग, फिर से उपयोग के लायक हम इसे बनाकर इसका संरक्षण और प्रबंधन कर सकते हैं।
एक तो हमने बात की थी कि जल एक चक्रीय संसाधन है, साथ ही साथ जल एक हम कह सकते हैं जैसे हम जो घर में कपड़े धो रहे हैं, है ना, तो वो हम जो कपड़े धोया हुआ जो जल है हमारा, उसे हम व्यर्थ ना फेंकें, हम उसे अपने बागवानी जो हम करते हैं या अपने गार्डन में उसे डाल दें, पेड़ पौधों में डाल दें, ये इसका उपयोग किया जा सकता है। हम इसे पुनः उपयोग के लायक बना सकते हैं। या घरेलू उपयोग के दौरान भी जो हम जैसे सब्जियां धो रहे हैं, चावल धो रहे हैं, दाल धो रहे हैं, ये सब में जो जल उपयोग करते हैं उसे हम व्यर्थ ना फेंक कर पेड़ पौधों में डाल सकते हैं। साथ ही जो उद्योगों से जो प्रदूषित जल निकलता है उसे हम फिर से साफ करके पुनः उपयोग के लायक बना सकते हैं। तो हम जल का पुनर्चक्रण और फिर से उपयोग, पुनः उपयोग करके हम इसका संरक्षण कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे उपाय हैं जिनके माध्यम से हम जल को संरक्षण संरक्षण दे सकते हैं या इसके प्रबंधन के द्वारा हम इसे भावी पीढ़ी के लिए फिर से उपयोग के लायक बना सकते हैं। हम चर्चा कर रहे हैं कि जल संसाधन का संरक्षण और प्रबंधन किस प्रकार किया जाए। तो इसमें हमने चार पॉइंट पर बात की थी। हाँ, दो हमने देखा कि जल को प्रदूषण से बचाया जाए और इसके अतिरिक्त नंबर टू में हमने देखा कि जल का रिसाइकल और रीयूज़ किया जाए। इसमें दोनों ही पॉइंट पर हमने देखा कि जल को प्रदूषण से बचाना हमारी पहली जिम्मेदारी है, क्योंकि पेयजल जो उपलब्ध है हमारा जितनी मात्रा में, वो हमारी जो जनसंख्या है वर्तमान में उसके लिए वो बहुत कम है। और हमने देखा कि इसके लिए हम और क्या कर सकते हैं, जैसे उद्योग हैं, उद्योग में जो जल यूज़ किया जाता है और उससे जो गंदा पानी है, प्रदूषित पानी है, उसको हम, आपने सुना ही होगा, दमकल जो आग बुझाने के लिए यूज़ किया जाता है, तो उसमें भी पानी डालने की ज़रूरत पड़ती है। तो एक काम हम कर सकते हैं कि जो उद्योगों से निकला हुआ आ, गंदा पानी है या किसी भी प्रकार का प्रदूषित पानी है जिसे हम पेयजल के लिए उपयोग में नहीं ला सकते या सिंचाई के उपयोग में नहीं लाया जा सकता, उसे हम वो वाला पानी डाल दिया जाए, जिससे दोनों ही कार्य हो जाएगा। और भी कई पॉइंट्स हमने देखे। अब हम इसका तीसरा पॉइंट है उस पर बात करते हैं, जल संभर प्रबंधन, या हम इसी को वाटर शेड मैनेजमेंट कहते हैं।
वाटरशेड मैनेजमेंट या जल संभर प्रबंधन से हमारा आशय है धरातलीय जो सतह पे जो जल प्रवाहित हो रहा है और इसके साथ-साथ जो भूमिगत जल है, इन दोनों का ही बहुत कुशल प्रबंधन जो है वो किया जाना चाहिए। या हम दूसरे शब्दों में कहें कि धरातलीय और भूमिगत जल का कुशल प्रबंधन ही हमारा जल संभर, जल संभर प्रबंधन या वाटरशेड मैनेजमेंट के नाम से हम इसे जानते हैं। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं जल संभर प्रबंधन के लिए? जो बहता हुआ जल है, है ना, जैसे नदियां हैं, हमने बात ही की थी कि बहुत सारी नदियां जो हैं उसमें हम देखते हैं, खास करके हम बात करते हैं जो हमारे उत्तर भारत की नदियां हैं, वो वर्षा ऋतु के समय पे अपना विकराल रूप धारण कर लेती हैं। मतलब उसमें पानी या जल की मात्रा है जो है वो ओवरफ्लो होती है और वो व्यर्थ ही बहती हुई, क्योंकि उसका कोई यूज़ हो ही नहीं पाता है। आसपास के जो क्षेत्र हैं उसमें बाढ़ की स्थिति तो अलग बनती है और साथ ही वो पूरा जल जो है वो जाकर समुद्रों में मिल जाता है। तो उस जल का तो कोई उपयोग ही नहीं हो पाया, जबकि हमें पता है कि बारिश का जल जो हमें प्राप्त हो रहा है इसके लिए हमें किसी भी प्रकार का कोई शुल्क भुगतान नहीं करना पड़ता, ये हमें बिल्कुल फ्री मिल रहा है। तो क्यों ना आ, हमारे पास जब जल की इतनी बड़ी समस्या है तो हम इसे आ, इसका उचित प्रबंधन करें। जितना बारिश का जल आ, हमारे पास आ रहा है, हमें मिल रहा है, उसे हम उचित तरीके से और कुशल प्रबंधन के द्वारा स्टोर कर लें। तो हमने देखा था कि बहता हुआ जल जो व्यर्थ जा रहा है, है ना, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, उन सभी नदियों में हम छोटे-छोटे बांध बना दें, चेक डैम जैसा बना दें। तो क्या होगा, चेक डैम से उस नदी का पानी जब उसमें बाढ़ की स्थिति बनेगी तो वहाँ पर उसको स्टोर कर लिया जाएगा, रोक लिया जाएगा। लेवल जो है उसको अधिक पानी की जो मात्रा है वो बांध बनाकर हमने स्टोर कर लिया। और ज़रूरत के हिसाब से जब हमें उस पानी की या जल की ज़रूरत है तो हम अब उसे अपने सिंचाई के लिए उपयोग कर सकते हैं, पेयजल के लिए हम उसे उपयोग में ला सकते हैं। और साथ ही साथ जो चेक डैम या डैम जो हमने बनाया है उसमें जो दीवार खड़ी है और जब हम पानी का लेवल उसमें अधिक हो जाता है उसके बाद हम जब इस खड़ी दीवार या उस जो डैम है उसके गेट को खोलते हैं तो हम तीसरी बात उसमें एक जो महत्वपूर्ण है उसमें क्या किया जा सकता है कि उस गेट के बाहर हम वहाँ पर टरबाइन लगा दें और टरबाइन चलाकर उस गिरते हुए जल से, उस बहते हुए जल से हम जल विद्युत भी उत्पन्न कर सकते हैं।
तो हमें ऊर्जा की भी प्राप्ति हुई, जो ऊर्जा की कमी भी हमारे सामने आज एक बड़ी समस्या के रूप में है। तो हमने तीन चीज़ का उसमें उचित तरीके से प्रबंधन कर लिया, उसका मैनेजमेंट कर लिया। हमने एक डैम बनाकर जो वर्षा का जल हमें बिल्कुल फ्री मिल रहा है, उससे हम डैम बनाकर अपने पेयजल के लिए, सिंचाई के लिए और जल विद्युत के लिए जो स्टोर किया गया जल है, उसमें हम ये सारे उपयोग कर सकते हैं। तो जल संभर प्रबंधन का पहला तरीका हमने देखा कि जो बहते, बहता हुआ जल है, विशेषकर जो हम नदियों की बात कर रहे हैं, तो इनमें छोटे बाँध बनाकर जल को रोककर ये सब उपयोग उसमें लाए जा सकते हैं। नंबर टू, हम इसमें तालाब और कुओं, है ना, जो तालाब हैं, कुएँ हैं और झील बनाकर झील बनाए जा सकते हैं, जिससे क्या होगा, वर्षा का जल भी जो है उसमें स्टोर भी होगा और जगह-जगह जब हम तालाब की और कुओं की खुदाई करेंगे तो उसमें जल की मात्रा उपस्थित रहती है और जल की मात्रा उपस्थित रहने से उस जगह का जो भूमिगत जल का स्तर है वो नीचे नहीं गिर पाता। तो हमने देखा था कि भूमिगत जल के स्तर का नीचे जाना भी एक गंभीर समस्या के रूप में हमारे सामने आया है, क्योंकि जितना अधिक भूमिगत जल का स्तर नीचे जाता है उसमें विषाक्त जो पदार्थ हैं, चाहे हम फ्लोराइड की बात करें, आर्सेनिक की बात करें और जितने भी रासायनिक पदार्थ हैं, उनकी मात्रा बढ़ जाती है और वो एक दूषित हो जाता है वो जल। और साथ ही साथ भूमिगत जल का स्तर जैसे नीचे जाएगा तो ट्यूबवेल से पानी निकालने के लिए छोटे पंप से हमारा काम नहीं चलना है, हमें बड़े पंप लगाने की ज़रूरत पड़ेगी और उससे बिजली या ऊर्जा की खपत भी उतनी ही अधिक मात्रा में होती है। तो इसके कुशल प्रबंधन के लिए हम एक और उपाय कर सकते हैं कि तालाब और कुओं की खुदाई करें और उसमें जल की मात्रा उपस्थित रहने से क्या होगा, उस स्थान का भूमिगत जल का स्तर भी बना रहेगा, नीचे नहीं जाएगा। अब हम नेक्स्ट ये देखते हैं कि उद्देश्य क्या है, हम क्यों करें जल संभर प्रबंधन या वाटरशेड मैनेजमेंट क्यों आवश्यक है। और आवश्यक हमने देखा कि अपने जल संसाधन के उचित और कुशल प्रबंधन के लिए, तो इसके पीछे उद्देश्य क्या है। तो इसके पीछे उद्देश्य ये है हमारा कि जो हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं और समाज, भाई हम जिस पृथ्वी पर रह रहे हैं, जिसने हमें जन्म दिया है और जिस समाज में हम निवास कर रहे हैं, तो हमारा अपनी प्रकृति के प्रति भी बहुत महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व है। जो हमारी जननी है उसे सुरक्षित और संरक्षित रखना हमारा सबसे महत्वपूर्ण कर्तव्य हो जाता है।
तो इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि जो हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं, चाहे हम भूमि की बात करें, खनिज संसाधन की बात करें या जल संसाधन की बात करें, पशु संसाधन, मनुष्य, जितने भी जो हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं उनके और समाज के बीच में एक तालमेल या संतुलन स्थापित करना इसका सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है। साथ ही साथ हम देखते हैं कि इसकी जो मतलब वाटरशेड मैनेजमेंट की जो सफलता है, इसकी सफलता से का जो है समाज के उद्देश्य पर निर्भर है। ये जो मैनेजमेंट हम बात कर रहे हैं कि किन किन तरीकों से इसका मैनेजमेंट किया जा सकता है, तो इसका पूरा पूरा उत्तरदायित्व जो है या इसकी सफलता का उत्तरदायित्व उस समाज पर डिपेंड करता है। क्योंकि जब तक हम जागरूक नहीं होंगे, कोई भी शासन, सरकार या कोई एनजीओ जो भी हैं, कितने भी पॉलिसीज़ बना ले, कितने भी नियम और कायदे बना ले, हम जब तक जागरूक नहीं होंगे अपने कर्तव्य के प्रति, तब तक इन सभी पॉलिसीज़, योजनाओं के, नियम कायदों के कोई भी मायने नहीं रह जाते। तो आ, सबसे बड़ी बात ये है कि इस आ, हमने जो बात की इस प्रबंधन की या इस योजना की जो सफलता है वो हम पर डिपेंड करती है, समाज पर डिपेंड करती है, समाज के हर व्यक्ति पर निर्भर करती है। जब हम जागरूक होंगे अपने कर्तव्यों के प्रति तो कोई भी योजना ऐसे ही सफल हो जाएगी। अब सभी कार्य कर रहे हैं, व्यक्ति भी कार्य कर रहे हैं, शासन के द्वारा भी, चाहे वो केंद्र सरकार हो, चाहे वो राज्य सरकार हो, या जो एन जी ओज़ हैं, है ना, जो जितनी भी अशासकीय संस्थाएं हैं, सभी के द्वारा ये प्रयास जो हैं जल संसाधन को बचाने के ये अपनी अपनी तरफ से किए जा रहे हैं। जिसमें हम देखते हैं कि जो हरियाली योजना है ये केंद्र सरकार के द्वारा संचालित योजना है और इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य है संसाधनों को सुरक्षित रखना और संरक्षित रखना और हमारे प्राकृतिक संसाधनों के बीच और समाज के बीच एक तालमेल जो है स्थापित करना। साथ ही साथ हम देखेंगे कि नीरू और मीरू ये जो योजना है ये आंध्र प्रदेश में चलाई जा रही है। नीरू का मतलब है जल और मीरू का मतलब है आप, मतलब जल और हमारे बीच के रिलेशनशिप की बात हो रही है। इस योजना के माध्यम से आंध्र प्रदेश में ये राज्य सरकार की योजना है, जल संसाधन को संरक्षित या उचित प्रबंधन रखने की बात जो है वो की गई है। तो ये कुछ योजनाएँ जो हमने बात की कि राज्य सरकार भी चला रही है और केंद्र सरकार के द्वारा भी संचालित की जा रही है। लेकिन आ, हमने जैसा कहा कि चाहे कोई भी योजनाएँ बना ली जाएँ, जिस भी संस्था के द्वारा बना ली जाएँ, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इसमें लोगों का, समाज के लोगों का जागरूक होना, तभी कोई योजना जो है वो सफल हो सकती है या उसकी सफलता लोगों के जागरूकता पर ही डिपेंड करती है। तो ये हो गया जल संभर प्रबंधन या वाटरशेड मैनेजमेंट।